तो भाई फाइनली jujutsu kaisen का 250 चैप्टर हमारे सामने आ चुका है। सारे लीक, रूमर्स और स्पॉयलर्स हमारे सामने है, बल्कि इनफैक्ट पूरा चैप्टर ही हमारे सामने आ चुका है। इस चैप्टर के ऊपर खुल के बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, और साथ ही इस वीडियो के एंड में तुम लोगों को एक ऐसी थ्योरी बताऊंगा जो थ्योरी सुनने के बाद बड़े बड़े मांगा रीडर्स का दिमाग घूम जाएगा। ये थ्योरी है हमारे मेगुमी फुशिगुरु और केन जाकू के रिलेटेड। तो थ्योरी सुनने के लिए वीडियो को एंड तक देखना। और पहले हम एक्सप्लेन करते हैं हमारे चैप्टर को। तो चैप्टर 250 जो कि jujutsu kaisen का आ चुका है, मतलब उसकी लीक्स आ चुकी हैं, उसमें सबसे पहले हमें एक्सप्लेन किया जाता है यूटा का डोमेन। यूटा का domain expansion one of the best domain expansion हैं जो हमने देखा है आफ्टर हमारा गोजो का डोमेन। तो इस डोमेन के अंदर होता है क्या कि घनी सारी तलवारें होती हैं और हर कटाना के अंदर एक सेपरेट कर्स टेक्निक होती है जो यूटा को नहीं पता होती कि उसके अंदर कौन सी कर्स टेक्निक है। जब यूटा उस कटाना को उठाता है तो यूटा को पता चलता है कि उसके अंदर कौन सी कर्स टेक्निक है, और वो वो उस कटाना को जब किसी पर हिट करता है तो कटाना एक दफ़ा ही हिट होने के बाद दोबारा गायब हो जाती है और फिर उसी डोमेन के अंदर कहीं पर जाके लग जाती है, जिसके बाद यूटा दूसरी कटाना उठाता है और उससे अटैक करता है। यूटा एक सेपरेट कर्स टेक्निक को मल्टीपल टाइम्स यूज़ कर सकता है, जिस तरह के हमने इस चैप्टर के अंदर देख भी लिया, जो आगे जाके मैं एक्सप्लेन कर भी दूंगा। और इसके साथ साथ हम लोगों को ये भी पता चला है कि यूटा अपने डोमेन में कटाना को उठाए बगैर भी कोई भी कर्स टेक्निक जो उसने कॉपी करके रखी है उसको यूज़ कर सकता है। और साथ साथ ही साथ एक थ्योरी ऐसी भी है जो ये कहती है कि यूटा किसी कर्स टेक्निक को कॉपी करे या ना करे, जितनी भी कर्स टेक्निक्स एग्जिस्ट करती हैं वो सारी यूटा के डोमेन में अवेलेबल है। ये थ्योरी किस तरह है ये भी मैं आगे चल के तुम लोगों को बता दूंगा, लेकिन हमने फाइनली हमने यूटा के चैप यूटा के डोमेन एक्सपेंशन को कवर कर लिया जो कि चैप्टर के शुरू में बताया गया था। तो फाइनली शुरू करते हैं हमारा प्रॉपर चैप्टर। तो चैप्टर के शुरू के अंदर हमें दिखाया जाता है कि हमारा जो मेन कैरेक्टर है यानी यूजी इतादोरी फाइनली पंच करता है सुकुना को, और सुकुना उस पंच को टॉर्च कर लेता है, मगर टॉर्च करने के बावजूद भी पूरे सुकुना का सोल हिल जाता है। जिस तरह हमें पिछले चैप्टर में बताया गया था टू टू फोर्टी नाइन के अंदर कि यूजी का जो पंच है वो सोल को सेपरेट कर सकता है, मतलब फुशिगुरु के सोल को सुकुना के सोल से अलग कर सकता है, मतलब अलग बॉडीज में कन्वर्ट कर सकता है। तो इसी तरह हमारा जो यूजी है वो सुकुना को पंच करता है, मगर पंच को सुकुना अपने हाथों से टॉर्च कर लेता है, मगर फिर भी उसका जो सोल है वो अंदर तक से हिल कर रह जाता है। साथ ही हमारी रीका निकलती है और रीका ऊपर से हमारे सुकुना को पंच करती है, जिसको सुकुना टॉर्च कर लेता है, लेकिन सुकुना को थोड़ा बहुत उसके अंदर जो है स्ट्रगल करना पड़ता है। उसके बाद हमारा यूटा यूज़ करता है स्पेस बेंडिंग कर्स टेक्निक, जो कि उसने कलिंग गेम आर्क से कॉपी करके रखी है। तो स्पेस बेंडिंग कर्स टेक्निक को यूज़ करते हुए हमारा यूटा दोबारा से सुकुना के ऊपर अटैक करता है, जिसके बाद हमारा सु, सुकुना जो है अपने आप में ये चीज़ एनालाइज करता है कि गोजो ने जो उसको पीटा था उसकी वजह से, मतलब गोजो से पिटने की वजह से अभी तक सुकुना अपना डोमेन एक्सपेंशन यूज़ नहीं कर पा रहा। इनफैक्ट वो अपनी आरसीटी यानी रिवर्स कर्स टेक्निक को भी प्रॉपरली हील नहीं कर पाया और अभी तक वो उसको भी प्रॉपरली यूज़ नहीं कर पा रहा। इसकी वजह से वो अभी तक यूटा और यूजी को मार नहीं पाया, बल्कि उल्टा उनके हाथों में बिल रहा है। तो इस चीज़ को कंफर्म करता है हमारा रुमेन सुकुना, जिसके बाद हमें दिखाया जाता है, दिखाया क्या जाता है बल्कि हमें कंफर्म किया जाता है मांगा के अंदर कि इस वक्त जो हमारा यूटा है उसकी जो पावर लेवल है यानी कर्स टेक्निक का लेवल है वो सुकुना के इक्वल्स हो चुका है। बेसिकली सुकुना का लेवल फुशी सॉरी गोजो से पिटने के बाद डाउन हो चुका है और गोजो से पिटने के बाद जो हमारा सुकुना का लेवल है वो हमारे यूटा के लेवल के ऊपर आ चुका है और यूटा और सुकुना इस वक्त एक ही लेवल की कर्स टेक्निक को यूज़ कर रहे हैं। और साथ ही साथ हमें ये भी उस साथ ही साथ इसके बाद फ़ौरन ही हमारी जो रीका है वो यूजी को उठाकर हमारे सुकुना के ऊपर फेंके मारती है। इसके बाद यूजी दोबारा सुकुना को हिट करता है और सुकुना को जैसे ही वो हिट करता है मेगुमी का जो सोल है वो सुकुना से हिल जाता है। मतलब सुकुना की बॉडी, जो मेगुमी फुशिगुरु की बॉडी है वो सुकुना के काबू से हटने लगती है, मतलब सेपरेट होने लगती है। और हमारा जो रुमेन सुकुना है वो इस बात को कंफर्म करता है कि ये जो यूजी है वहीं पर पंच कर रहा है जहां पर फुशिगुरु का सोल है और उनके बीच में यानी सुकुना का सोल और फुशिगुरु का सोल के जो बीच का पॉइंट है उधर पे पंच कर रहा है, जिसकी वजह से फुशिगुरु के सोल के ऊपर सुकुना अपना काबू खो रहा है। और अगर इसी तरह सुकुना अपना काबू खोता रहा तो फॉर श्योर फुशिगुरु दो तीन पंच के बाद ही अलग हो जाएगा और फुशिगुरु अलग हो गया तो डेफिनेटली सुकुना के पास जो पावर है कि वो मर्जर को एक्टिव कर सकता है, तो सुकुना मर्जर को एक्टिव नहीं कर पाएगा। तो उस बात इस बारे में आगे जाके हम और बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। नेक्स्ट पैनल के अंदर हमें दिखाया जाता है कि हमारा जो यूटा है वो अपनी एक नई कॉपी कर्स टेक्निक जो हमने देखी है कि इनुमाकी से उसने कॉपी करके रखी है, वो कर्स स्पीच का इस्तेमाल करता है। कर्स स्पीच एक कर्स टेक्निक है जिससे जो कुछ भी बोल दिया जाए अगले बंदे को वो करना ही पड़ता है, मतलब वो करने पर मजबूर हो जाता है, ऑटोमेटिक वो कर लेता है। तो ये कर्स टेक्निक जो है यानी कर्स स्पीच जो है वो हमारा यूटा यूज़ करता है और हमारे जो सुकुना है उसको वहीं पर फ्रीज कर देता है। और फ्रीज करने के बाद हमारी जो रीका है तो फ़ौरन ही सुकुना को पंच करती है और सुकुना उड़ता हुआ जाता है, दूर जाके पड़ता है हमारा सुकुना। और साथ ही हमारा जो यूजी है और यूटा है वो दोनों ही दोबारा से सुकुना पर अटैक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो हमारा सुकुना है वो अपने स्लैशेस थे उन दोनों को रोक लेता है। और इसी पॉइंट पर हमारा जो यूटा है वो हमारे गोजो को thanks कहता है कि thanks to Gojo जिसने हमें इस पॉइंट पर सुकुना को करके दिया कि अब हम सुकुना को बेल रहे हैं, वरना ये दोनों दो सेकंड्स के लिए भी सुकुना के सामने खड़े नहीं हो सकते थे, क्योंकि अगर सुकुना अपना डोमेन एक्सपेंशन खोल लेता तो उसके सामने कोई टिक ही नहीं सकता। इनफैक्ट गोजो भी नहीं टिक पाया था। तो हमारा जो सुकुना है वो यूजी और और यूटा से पूछता है कि यार तुमने एक महीने में क्या किया है, तो यूजी उसका जवाब देता है कि हमने एक महीने में इस तरह की प्रैक्टिस किया कि तू मरने वाला है, कुछ इस तरह का जवाब देता है। और यूटा भी इसी तरह का कुछ जवाब देता है, जिसके बाद हमें ये बात कंफर्म हो जाती है कि मांगा में अंदर आगे जाके हमें दिखाया जाएगा कि पिछले एक महीने में हमें हमारे जो जो सोर्सेज हैं उन्होंने आपस में क्या प्लान करके रखा है और उन्होंने क्यों गोजो को इस तरह अकेला लड़ने के लिए भेज दिया था और फिर क्यों उन्होंने बगैर कोई इंप्रेशन दिखाए फ़ौरन ही सुकुना के ऊपर अटैक कर दिया। इसके बाद thanks कहने के बाद हमारा जो यूटा है वो सुकुना के फ्लैशेस सुकुना पर ही यूज़ करता है, जिससे हम लोगों को ये कंफर्म होता है कि फाइनली हमारा जो यूटा है उसने सुकुना की कर्स टेक्निक को कॉपी कर लिया है और सुकुना के जो स्लैशेस हैं वो जाकर सुकुना के ही मुंह पर लगते हैं और यू यूटा जो कि सुकुना को मार रहा था, ये बहुत ही हमारे लिए इंसेन बात हो गई है कि हमारा जो यूटा है वो अब सुकुना की कर्स टेक्निक को कॉपी कर चुका है। लेकिन इसी पॉइंट पर हमारा जो सुकुना है वो ये सोचता है क्या इसने गोजो की कर्स टेक्निक को भी कॉपी कर लिया होगा। लेकिन हमारा फिर सुकुना ये बात कंफर्म करता है कि यूटा गोजो की टेक्निक को कॉपी नहीं कर सकता, क्योंकि उसको यूज़ करने के लिए चाहिए होती है सिक्स आई और यूटा के पास सिक्स आई नहीं है। तो भाई यहीं पर चैप्टर एंड होता है और चैप्टर एंड होने के बाद एडिटर जो है वो हमें हमारे लिए एक नोट छोड़ता है, जिस नोट के अंदर वो हमें बताता है कि सुकुना अपने ही स्लैशेस के हाथों बिल रहा है। और इस नोट को ख़त्म होने के बाद फाइनली, जैसा कि मैंने शुरू में प्रॉमिस किया था, मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ एक ऐसी थ्योरी जो कि तुम लोगों ने पहले कभी सुनी नहीं होगी। और इस थ्योरी को जानने के लिए तुम्हें शुरू में जाना पड़ेगा jujutsu kaisen की, जब हमारा गोजो जो था प्रिज्म रिल के अंदर बंद था और जब प्रिज्म रिल से वो बाहर आया तो वो सीधा केनजाकू के पास गया था केनजाकू को मारने के लिए। लेकिन फिर गोजो केनजाकू को मारने वाला था कि बीच में हमारा सुकुना आ गया था और फिर सुकुना ने गोजो के ऊपर हमला करने करना स्टार्ट किया। तो हमारा जो केनजाकू था उसने कहा कि यार तू याद रखियो जो तूने मुझसे प्रॉमिस किया है। ये प्रॉमिस क्या है? ये प्रॉमिस अभी तक हमें रिवील नहीं कराया गया। ये एक कर्स प्रॉमिस है, ये बात तो हम जानते हैं। और कर्स प्रॉमिस जो भी तोड़ता है वो बंदा मारा जाता है, जो कि हमें सुकुना सीजन वन के अंदर ही कंफर्म कर चुका है। तो कर्स प्रॉमिस प्रॉमिस जो भी था वो ये था, जो मेरी थ्योरी है, मेरी पर्सनल थ्योरी है उसके मुताबिक वो कर्स प्रॉमिस ये था कि उसने गोजो को मारना नहीं है, गोजो को जान से नहीं मारना, क्योंकि केनजाकू जो मर्जर बना रहा है, इस मर्जर को बनाने के लिए उसे कहीं ना कहीं हमारे सातोरू गोजो की ज़रूरत है। That's why जो हमारे एंड में भी फाइनल बैटल हुई सुकुना और गोजो की, जिसमें सुकुना जीत गया, यहाँ पर भी सुकुना ने गोजो का सर नहीं काटा, मतलब सर को नहीं फोड़ा, क्योंकि सर फोड़ देता तो हमारा गोजो पक्का मर जाता। और सुकुना ने पक्का नहीं मारना गोजो को, कहीं ना कहीं पे ज़िंदा रखना है, उसकी बॉडी को कहीं ना कहीं पे ज़िंदा रखना है, क्योंकि उसने केनजाकू से कोई ना कोई कर्स प्रॉमिस करके रखा है। तो यहाँ से मैं आप तुम लोगों को बताता हूँ कि हमारा जो सुकुना है उसके पास इस वक्त एबिलिटी है कि वो मर्जर को एक्टिव कर सकता है। और मर्जर को एक्टिव करने के, और अगर हमारा जो यूजी है जो बार बार उसको पंच कर रहा है और फुशीगुरु के सोल से उसको अलग कर रहा है, और अगर फुशीगुरु का सोल अलग हो गया तो यहाँ पर हमारा सुकुना मर्जर नहीं बना पाएगा। तो हो सकता है कि फुशीगुरु के सोल से को अलग होने से पहले, सेपरेट होने से पहले सुकुना फाइनली मर्जर को एक्टिवेट कर दे और इस मर्जर के अंदर हमारा कहीं ना कहीं सातोरू गोजो भी हो, क्योंकि हमने पिछले मांगा में ये देख के रखा हुआ है कि कोई ना कोई तो कर्स प्रॉमिस हुआ था हमारे केनजाकू और सुकुना के दरमियान, जो क्या है ये अभी तक हमें रिवील हुआ नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं उस मर्जर को बनाने के लिए हमें सातोरू गोजो की भी ज़रूरत है, ये बात फॉर श्योर मैं कह सकता हूँ।
साथ ही मैं तुम लोगों को एक और थ्योरी भी बताता हूँ कि अगर हम ये बात मान लेते हैं कि फाइनली हमारा यूजी पंच करता है सुकुना को और सुकुना और फुशिगुरु अलग हो जाते हैं, तो यहाँ पर एक तो हम यहाँ पर एक बात ये भी है कि जो हमारा फुशिगुरु है उसके पास ये एबिलिटी है कि वो मर्जर को कभी भी एक्टिव कर सकता है। ये एक कलिंग गेम का नया रूल ऐड हुआ था जिसके तहत उसके पास ये एबिलिटी है कि वो कभी मर्जर को एक्टिव कर सकता है। तो हमारा अगर फुशिगुरु अलग हो गया तो क्या वो मर्जर को एक्टिवेट करेगा? क्योंकि एक थ्योरी के मुताबिक जो नरेटर है जो कि हमारे इस पूरी मांगा के अंदर नरेट कर रहा है वो वो मर्जर ही है, तो वो मर्जर एक तरह से एक्टिव होगा ही होगा। और डेफिनेटली अगर इतना कुछ उस मर्जर के बारे में बताने के बाद वो मर्जर एक्टिव नहीं होता तो मांगा यार थोड़ी अजीब हो जाएगी कि पहले इतना उस मर्जर को खींचा और फिर एंड में वो मर्जर एक्टिव हुआ नहीं, तो ये थोड़ा अलग अजीब लगेगा। तो मर्जर को एक्टिव होना चाहिए मांगा को इंटरेस्टिंग करने के लिए। ये मर्जर को एक्टिव करेगा और मर्जर एक्टिव हो, होगा तभी जब हमारा सुकुना या फिर फुशिगुरु उस मर्जर को एक्टिव करें। लेकिन अगर हमारा फुशिगुरु अलग हो गया सुकुना के सोल से तो वो सुकुना कभी मर्जर को एक्टिव नहीं कर पाएगा। इनफैक्ट सुकुना काफ़ी कमज़ोर भी हो जाएगा। तो साथ ही साथ हमारा जो फुशिगुरु है वो मेन विलन भी साबित हो सकता है हमारे jujutsu kaisen का, क्योंकि हो सकता है कि फिर वही मर्जर को एक्टिव करे, क्योंकि हमारा जो केनजाकू है उसने कुछ सोच समझ कर ही फुशिगुरु के हवाले किया था मर्जर को, वरना वो डायरेक्ट सुकुना के हवाले भी कर सकता था, लेकिन उसने हमारे फुशिगुरु के हवाले किया। तो इसके पीछे भी कुछ ना कुछ अजीब बात हो सकती है। वैसे भी जो हमारा जेनन क्लैन है जिससे हमारा फुशिगुरु है उसका जो बैकग्राउंड है वो कुछ इतना अच्छा है नहीं, और साथ ही हमारा जो कामो क्लैन है उसका भी बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है, सिर्फ एक गोजो क्लैन ही है इसका बैकग्राउंड हमें अच्छा दिखाया गया है, बल्कि खास बैकग्राउंड उसका दिखाया ही नहीं गया। तो फुशिगुरु मेन विलन भी साबित हो सकता है, लेकिन ये थ्योरी इतनी पक्की नहीं है। इससे पहले वाली जो मैंने तुम्हें थ्योरी बताई कि गोजो कहीं ना कहीं मर्जर में काम आने वाला है, ये थ्योरी किसी हद तक कंफर्म है। साथ तुम नीचे comment करके बता देना कि तुम्हें इस बारे में क्या लगता है। वीडियो पे नए हो तो चैनल को subscribe कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और बताना comment सेक्शन में कि तुम्हें तुम्हारा इस थ्योरी के रिलेटेड क्या ओपिनियन है और साथ तुम कितना एक्साइटेड थे इस चैप्टर के लिए। और नेक्स्ट वीक कोई ब्रेक नहीं है, बल्कि नेक्स्ट वीक भी फाइनली हमारे सामने चैप्टर आने वाला है, तो तुम उसके लिए कितना एक्साइटेड हो। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। टाटा, बाय बाय।